और मैं अभी टरनल को देखने के लिए मेरे लिए खुली जीप की विवस्ता की गई थी तो मैं भी नियम कानून डिसिप्लिन के कारण थोड़ी देर तो जीप में चला लेकिन बाद में उतर गया और यहां आने में जो दस पन्ना मिट देर हुई उसका कारण भी यही है फिर मैं पैदल चलने लगा पैदल इसलिए मैं चला साइड में जो आर्ट वर्क हुआ है उसको चाओ से देखने के मारा मन कर गया एक एक चीज में देखता चला गया मैं कह सकता हूं कि यूज जी ने तो वणन किया यह रितुओं का उसमें है यह ठीक है जब हम चर्चा कर रहे थे तब बाते बताई थी लेकिन चर्चा के समय हमने जितनी बाते बताई थी मुझे यहां उसमें भी वेल्य एडिशन लगा नयापन लगा अच्छा लगा एक जो मैं अंदर टरनल से देखकर के आया तो मैं कह सकता हूं यह एक भारत सेष्ट भारत का उत्तम एजुकेशन सेंटर है मैं नहीं जानता हूं दुनिया में कहां क्या होगा लेकिन यह देखने के बाद मैं कह सकता हूं शायद टरनल के अंदर कहीं पर भी इतनी लंबी आर्ट गैलेरी नहीं होगी इतनी बड़ी ही लंबी आर्ट गैलेरी बन गई है भारत को सरसरी नजर से अगर समझना है उसकी विवीदेताओं को उसके उमंग उत्साह की पलों को पाना हो तो यह टनल की यात्रा करके कोई आएगा वो विदेशी होगा तो भी वो मैसूस करेगा अच्छा नगलेंड ऐसा है केरल ऐसा है जमुकिश्मीर ऐसा है यानि इतनी विवीदेताओं से भरी हुआ हुआ वो आर्ट वर्क है और वो भी हाथों से तयार किया हुआ काम है यह सब देखने के बाद मैंने जो भाषन दिया आप तक उससे मैं थोड़ा विप्रित सुझाव देना चाहता हूँ मैं नहीं जानता हूँ एक्सपर्ट लोग मेरी सुझाव को कैसा लेंगे मेरा सुझाव है पैसे भी संडे को थोड़ा ट्राफिक कम होता है क्या संडे चार छे गंटे जो टैनल जिस काम के लिए बनी है उसके बजाए उल्टा काम करने के लिए बैस विजाव दे रहा हूँ संडे को चार छे गंटे किसी भी वेहिकल को वहां एंट्री न दी जाए और हो सके तो स्कूल के बच्चों को पैदल ये आर्ट गैलरी दिखाई जाएं बहुत बड़ी सेवा होगी और मैं तो कहूँगा विदेश मंत्राले को कि सबसे पहले यहां जो अम्बेसेडर्स है उनके मिशन्स है सारे सारे मिशन के लोकों को ले जाए और स्टरनल में पधियात्रा कराएं वहां जाते हैं पता चलेगा यह अब यह गांदी जी आए पता चलेगा हाँ यह कुछ बगवान करश्ट से जुड़ी हूँ कुछ चीज है यहां देखते हैं पता हाँ यह असम के नुरुत्य दिख रह पर तो भले कम क्यों दस पैसा क्योंनों लेकर टिकेट ट्रकर के लोगों को भेजेंगे तो उसको फालतु लोगों के जाना आना भी बंद हो जाएगा और सही तरीके से उप्योग होगा उसका काउंटिंग भी होगा मैं सच पताता हूं दोस्तों शाज मुझे सोफा के नहीं मिलता क्योंकि एक बार शुरू हो जाता तो कोई मुझे उतरने भी नहीं देता लेकिन आज वो खाली था तो मैं पैदल टहल करके आ गया बाकई बाकई जिनको आठ में रूची है आठ के माद्दम से चीजों को कुछ प्लान किया जाएं इसकंग विशेक और डुनिया में जब गुजराथ में जशा तो मैंने कुछ दिने प्रयोक किया था लंबा तो मेरा नहीं चला अमिदाबाद में एक बहुत ही टाफिक वाला राज्ता था तो मैंने एक साही किया था कि महीने में फलाना दीवस बात भी तो मैं भूल गया उस रोड पर कोई वेहिकल एलाउ नहीं करेंगे वो रोड बच्चों के लिए होगा Every Child Matters वो बच्चे उसका बहुत ही आकरशन हुआ था जो रोड भरा भरा रहता था वो बच्चों को खेलने का मुका मिले उनके उनका मन भर जाता है मैं मानता हूँ सब्ता हमें एक दिन जब टाफिक कम होता है होसकता है संडे मिल जाए 4-6 घंटे इसको purely पैदल चलने के लिए एक बड़े अभियान के रुपे चलाये जाए और वियाईपी लोग पैदल चले मैं तो कहूंगा जब पार्लामेंट शुरूँ होगी तो मैं सब MPs को कहूंगा कि परिवार के साथ अगर ये योजना बनती है तो ज़रा पैदल टाहल करके आ जाईए और इसकी शुरूआत करनी है तो जो आठ क्रिटिक राइटर्स होते हैं मिडिया के आठ क्रिटिक जो राइटर्स होते हैं उनको एक दिन स्पेशनल कारकम करके ले जाईए मैं पक्का मानता हूं और कुछ तो अच्छा लिखेंगे लिखेंगे इस बात को सही दिखेंगे पहुंचाने के लिए अच्छा काम हुआई जी इसका हम उप्योग करें